Hey guys, what's up? कैसे हैं आप सभी लोग? बहुत बहुत स्वागत है आप सबका आज के इस अमेजिंग से session में। हम लोग कर रहे हैं CA Intermediate May 23 स्टूडेंट्स के लिए Fast Track Taxation, जिसका आज सिक्स्थ session होने जा रहा है। हम लोगों ने परसों से capital gain स्टार्ट किया था और आज capital gains का थर्ड session है। हम अभी तक बेसिक्स ऑफ taxation कर चुके हैं, हम अभी तक इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी कर चुके हैं और हम लोगों ने तीसरा चैप्टर capital gain स्टार्ट किया है जिसके दो लेक्चर्स हम कंप्लीट कर चुके हैं, तीन लेक्चर्स अभी बाकी हैं। Today is the third session. आप में से जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर नए हैं, आप लोग ये मेरे बारे में इंफॉर्मेशन पढ़ सकते हैं। मेरा शेड्यूल ये आपके सामने है। रोज रात को नौ बजे इसी यूट्यूब चैनल पर आप लोगों के लिए Fast Track Taxation की क्लासेस होती हैं for CA Intermediate May 23 attempt. बाकी unacademy प्लस पर हमारा एक वार्म अप बैच चल रहा है जिसमें मैं डिटेल में जीएसटी पढ़ा रहा हूं और वो वाला जीएसटी मई 23 के लिए पूरी तरह से एप्लीकेबल है। तो अगर आप लोग डिटेल में जीएसटी पढ़ना चाहते हैं तो आप लोग unacademy प्लस के वार्म अप बैच को ज्वाइन करके वो जीएसटी वाली क्लासेस अटेंड कर सकते हैं, राइट। तो वो Subscription लेना होगा उसके लिए unacademy प्लस का, वो कैसे लेना है वो मैं आपको इस क्लास के एंड में बताऊंगा। मैंने मई 23 के स्टूडेंट्स के लिए एक Strategy Session लिया था फोर्टीन्थ ऑफ जनवरी को, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अगर आप में से किसी को भी कोई कंफ्यूजन है कि यार कैसे होगा मई 23 सिंगल ग्रुप देना चाहिए, बोथ ग्रुप्स देना चाहिए, रिविजन कैसे करना चाहिए, पढ़ाई कैसे करनी चाहिए, मैनेज, मैनेज कैसे करना चाहिए वगैरह वगैरह, तो और भी बहुत सारी चीज़ों को हम लोगों ने Strategy Session में डिस्कस किया, तो आप लोग उसको भी देख सकते हो। बाकी ये जितने भी लेक्चर्स हैं उन सब की Playlist का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा और यहां पर जो भी नोट्स होते हैं नोट्स का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, राइट। अगर आप नए हैं तो मैं आप लोगों को बता देता हूं कि जो भी नोट्स हैं उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, बहुत सारा कॉन्सेप्ट है, वो सारा का सारा आप लोगों को करना है, राइट। हम लोग यहाँ पर क्लासेस में क्योंकि ये Fast Track है तो इसलिए मैं आप लोगों को कुछ ही कुछ क्वेश्चंस करवा रहा हूं। तो जो जो क्वेश्चंस मैं आप लोगों को यहाँ पर क्लास में करवाता हूं तो नोट्स में उनके लिए मैंने स्पेसेस, ब्लैंक स्पेसेस छोड़ी हुई हैं, राइट। और लेकिन जो जो क्वेश्चंस मैं यहाँ पर क्लास में नहीं करवा पा रहा हूं वो नोट्स में मैंने आपको सॉल्व्ड वे में दिए हुए हैं और क्लास खत्म हो जाने के बाद प्लीज आप उन क्वेश्चंस को जरूर कर लीजिएगा, राइट। Let's get started. तो हम लोग कर रहे थे इनकम फ्रॉम capital gains. कल हम लोगों ने नाइंटी नाइन्थ स्लाइड कंप्लीट कर ली थी और आज हमें हंड्रेड स्लाइड से कंप्लीट शुरू करना है और हमें आज एग्जेम्पशंस से स्टार्ट कर देना है अपना डिस्कशन, ठीक है। तो एग्जेम्पशन से हम लोग करेंगे, जल्दी से पहुंच जाते हैं हंड्रेड स्लाइड पर। कल एक काम करूंगा, कल वाले session से पहले ये सौ स्लाइड्स या जितनी भी डेढ़ सौ स्लाइड्स जितना भी आज हम लोग करेंगे वो सारी मैं मिटा दूंगा, जिससे इतना टाइम हमारा ना वेस्ट हो, राइट। चलो 95, 96, 97, 98, 99, यस, एग्जेम्पशंस हम लोगों को स्टार्ट करने हैं। तो अगर आपको याद हो तो capital gains का जो परसों वाला session था उसमें हम लोगों ने कहा था कि तीन चार कंडीशंस होती हैं किसी भी इनकम को capital gains वाले हेड के अंदर टैक्सेबल होने के लिए। पहला, there should be a capital asset, दूसरा there should be a transfer, तीसरा जो भी टैक्स होता है वो उसी साल होता है जिस साल आपका ट्रांसफर टेक प्लेस होता है, लेकिन उसके चार एक्सेप्शंस हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। और चौथी चीज थी कि this should not be exempt under the sections 54, 54F, 54 EC वगैरह वगैरह वगैरह। तो आज हम लोग ये 54 वाली सीरीज पढ़ने के लिए यहां पर आए हुए हैं, राइट। तो 54 वाली सीरीज से शुरू करते हैं। सबसे पहला जो इसमें हम लोग सेक्शन पढ़ेंगे वो होगा section number 54। Section number 54, exemption for residential house property. ठीक है, अब रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी के लिए, ठीक, मैं ये देख रहा था कि रिकॉर्डिंग वगैरह सब सही चल रही है या नहीं। तो रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी के लिए क्या होता है, अगर आपके पास कोई रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी है, आपने उसको बेचा, उस पर capital gains आएगा। अगर उस पैसे को आपने एक और रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी में खरीदने के लिए इन्वेस्ट कर दिया तो जो भी कैपिटल गेन पहली वाली पे आया था उसको, उस पे आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगा। It's as simple as that, right. आपके पास कोई हाउस प्रॉपर्टी है, आपने उसको बेचा, बेचने के बाद जो भी पैसा आया उसी पैसे से आपने एक दूसरी रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी खरीद ली, तो जो भी capital gains आया था पहली वाली को बेचने पर वो आपका एग्जेम्प्ट हो जाएगा। इसके अंदर ऑफकोर्स कुछ कुछ और कंडीशंस हैं, कुछ कुछ और रिस्ट्रिक्शंस हैं, कुछ कुछ और पॉइंट्स हैं, उनके बारे में हम लोग बात करते हैं, राइट। तो सबसे पहला है एलिजिबल असेसी किसके लिए, ये इंडिविजुअल या एचयूएफ के लिए। तो कोई भी इंडिविजुअल या एचयूएफ के अलावा अगर किसी के पास भी रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी और वो ऐसा करता है तो उसको सेक्शन 54 का एग्जेम्पशन नहीं मिलता है। नेक्स्ट, एसेट ट्रांसफर कौन सा होना चाहिए? रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी आपको ट्रांसफर होनी चाहिए। इसका मतलब कमर्शियल हाउस प्रॉपर्टी अगर आप कमर्शियल प्रॉपर्टी अगर आप ट्रांसफर करते हो तो उस पर <coughs> सेक्शन 54 वाला एग्जेम्पशन नहीं मिलता है। Next, capital gain on transferred asset should be long term capital asset. तो आपको घर बेचने पर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होना चाहिए। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन अगर है तो सेक्शन 54 का बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। Next, asset to be acquired one residential house property in India. तो इंडिया के अंदर सिर्फ एक रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी ही आपको खरीदनी होगी, तभी आपको इसका रिडक्शन मिल जाएगा। लेकिन अभी यहां पर एक थोड़ा छोटा सा अमेंडमेंट आया था। अमेंडमेंट यह आया था कि अगर आप एक से ज्यादा रेजिडेंशियल प्रॉपर्टीज खरीदते हो, सपोज मेरे पास, मेरे पास एक रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी है, मैंने उसको बेचा, मेरे पास 2 करोड़ रुपए आ गए। अब 2 करोड़ रुपए आने के बाद मैंने क्या किया, 50 लाख रुपए का या 75 लाख रुपए का एक मकान खरीद लिया और 1 करोड़ रुपए का मैंने एक और मकान खरीद लिया, तो 2 रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टीज मैंने खरीद ली। तो अब क्या इस पर, अ, ड-, अ, वो एग्जेम्पशन मिल जाएगा, पूरे 1 करोड़ 75 लाख का एग्जेम्पशन मिलेगा या नहीं? आओ देखते हैं। तो देखो, अमेंडमेंट आया था फाइनेंस एक्ट 2019 से कि if LTCG is up to 2 crore rupees, अगर आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, जो एक प्रॉपर्टी मैंने बेची 2 करोड़ रुपए में बेची, अगर उस पर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन 2 करोड़ तक का है, अगर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन 2 करोड़ तक का है, सेल वैल्यू नहीं, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन अगर 2 करोड़ तक का है, then assessee can acquire 2 residential house properties in prescribed time limit. जो भी प्रिस्क्राइब्ड टाइम लिमिट है उसके बारे में हम लोग अभी बात करेंगे।
तो अगर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन दो करोड़ तक का है, दो करोड़ या उससे कम है, तो फिर दो रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टीज भी खरीदी जा सकती हैं और दो दोनों के दोनों रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टीज में जो भी खर्चा आएगा उसका आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगा सेक्शन 54 में। ठीक है, this benefit of two house properties is available only once in the life time of the assessee. मतलब ये सिर्फ जिंदगी भर में एक बार ही हो सकता है। मतलब ऐसा नहीं है कि अभी आज मैंने एक प्रॉपर्टी बेची, दो प्रॉपर्टीज खरीद ली, उन दोनों प्रॉपर्टीज का मैंने एग्जेम्पशन क्लेम कर लिया, फिर दस साल बाद मैंने उन दोनों प्रॉपर्टीज में से एक प्रॉपर्टी बेची और फिर दो और प्रॉपर्टीज खरीद ली, फिर उन दो प्रॉपर्टीज पर भी मैंने एग्जेम्पशन क्लेम कर लिया। ठीक है, इस टाइप की चीजें यहां पर नहीं हो सकती है। ये वाली चीज हम लोगों को नहीं करनी है, ये वाली चीजें अलाउड नहीं है। ठीक है, just give me one moment. तो ये वाली चीज हम लोगों को अलाउड नहीं है, राइट। तो अब देखो टाइम लिमिट क्या है, what is the prescribed time limit. The time limit is कि जब आप ट्रांसफर करते हो हाउस प्रॉपर्टी तो या तो उसके दो साल के अंदर अंदर खरीद लो, या फिर अगर आपका कंस्ट्रक्शन चल रहा है, अगर आपका कंस्ट्रक्शन चल रहा है तो तीन साल तक आप खरीद सकते हो, राइट। देखो आज इसको पढ़ते हैं तो और क्लैरिटी के साथ समझ में आएगा। New house property should be purchased within one year before the date of transfer और purchase within two years after the date of transfer. तो यही मैंने आपको बताया कि आप बेचने के दो साल के अंदर अंदर खरीद सकते हो, राइट। और अगर कंस्ट्रक्ट करवा रहे हो तो तीन साल के अंदर अंदर उसको कंस्ट्रक्ट करवा लो, और constructed within three years after the date of transfer. ठीक है, अब ये minus one plus two plus three क्या लिखा हुआ है मैं आपको बताता हूं। सपोज आज, आज कौन सी डेट है, today is twenty first of January, right. So twenty first of January को मैंने कोई हाउस प्रॉपर्टी बेची। अब इस हाउस प्रॉपर्टी को बेचने के एक साल पहले पहले तक, यानी ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी 2022 से लेकर अभी तक, या तो मैं एक हाउस प्रॉपर्टी खरीद लूं तो उस हाउस प्रॉपर्टी में भी जो पैसा लगा वो भी, उसका भी एग्जेम्पशन मैं इस वाले के अगेंस्ट ले सकता हूं। ठीक है, तो या तो बेचने के एक साल पहले के अंदर अंदर या तो बेचने के दो साल बाद के अंदर अंदर परचेज कर लो। अगर आप कंस्ट्रक्ट करवा रहे हो तो या तो बेचने के एक साल के पहले के अंदर अंदर या फिर तीन साल बाद के अंदर अंदर आप कंस्ट्रक्ट करवा सकते हो। ठीक है, तो अगर इसको देखें, this is the date of sale, right, this is the date of sale. तो यहां पर ये माइनस वन है सेल के एक साल पहले, एक दो, ये आ गया आपका दो और ये आ गया आपका तीन। ठीक है, तो परचेज हो सकता है आपका यहां पर, या ये डेट ऑफ सेल है, ठीक है, डेट ऑफ सेल से एक साल पहले या दो साल बाद तक, इस डेट में अगर आपने इतने तीन साल में आपने परचेज किया तो भी अलाउड हो जाएगा। और अगर आप कंस्ट्रक्शन करवा रहे हो तो कंस्ट्रक्शन के लिए आपको ये वाला टाइम दिया हुआ है। ठीक है, <clears throat> ये हो गया। इस sorry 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 sorry, construction में ये वाला नहीं है, कंस्ट्रक्शन में माइनस वन वाला नहीं है, कंस्ट्रक्शन में माइनस वन, वन वाला नहीं है, कंस्ट्रक्शन में यहां से लेकर यहां तक का है, वेरी सॉरी, ठीक है, कंस्ट्रक्शन में यहां से लेकर यहां तक है। परचेज के केस में एक साल पहले से लेकर दो साल बाद के अंदर अंदर तक ये परचेज वाला है, ठीक है, और कंस्ट्रक्शन वाला ये है।
कंस्ट्रक्शन वाला ये है। अब इसमें बहुत सारी प्रैक्टिकल डिफिकल्टीज आती हैं जिनको किस तरह से सॉल्व किया है सरकार ने, आज उसको देखते हैं। प्रैक्टिकल डिफिकल्टी ये आती है कि सपोज मैंने आज यहां पर मकान बेचा, सपोज मैंने आज यहां पर मकान बेच दिया, ठीक है। अब इसका डिडक्शन अगर मेरे को क्लेम करना है तो ये फाइनेंशियल ईयर 22-23, चलो आज मैं आपको बताता हूं, फाइनेंशियल ईयर 22-23, ठीक है, फाइनेंशियल ईयर 22-23 में मैंने मकान बेचा, इस पर capital gains हुआ। सपोज मैं मकान कंस्ट्रक्ट करवा रहा हूं, अब कंस-, मकान कंस्ट्रक्ट एक महीने में दो महीने में तो हो नहीं जाएगा, मकान को कंस्ट्रक्ट होने में लगेंगे एक दो साल तीन साल, तभी लॉ ने भी तीन साल बोला हुआ है। लेकिन अगर मेरे को उसका डिडक्शन फाइनेंशियल ईयर 22-23 में ही लेना है, इसका एग्जेम्पशन मेरे को लेना होगा ना, तो 22-23 में ही मेरे को एग्जेम्पशन लेना है, तो कैसे मिलेगा मेरे को? तो सरकार कहती है कि कोई बात नहीं, जो भी आपका कैपिटल गेन आया उस पैसे को आप हमारे पास एक अकाउंट में रखवा दो, ठीक है। उस पैसे को जो भी आपकी due date of return filing है, जैसे प्रीवियस ईयर 22-23 के लिए due date of return filing will be thirty first July, thirty first July 2023, ठीक है। प्रीवियस ईयर 22-23 के लिए the due date of return filing will be 31 जुलाई 2023। तो सरकार कहती है कि 22-23 में अगर आपने कोई प्रॉपर्टी बेची और उस पर आपको कुछ कैपिटल गेन हुआ, तो आप एक काम करो, वो पैसा ना हमारे पास रखवा दो, एक अकाउंट में रखवा दो, जिससे हमें यह पता चल जाए कि आपकी इंटेंशन है कि आप आने वाले एक आध दो साल में मकान को खरीद लोगे या मकान आपका कंस्ट्रक्शन में चल रहा है। हमारे पास अकाउंट में आपने रखवा दिया कब? 31 जुलाई 2023 से पहले पहले, due date of return filing से पहले पहले, ठीक है। अगर आपने ये रखवा दिया तो हम समझ जाएंगे कि यस, आपका जो इंटेंशन है वो मकान को आगे नया, नया मकान बनवाने का इंटेंशन है या मकान को कंस्ट्रक्ट करवाने का इंटेंशन है, तो फिर आपको एग्जेम्पशन हम उस पर दे देंगे, राइट। इस अकाउंट में जो पैसा दिया है उसका यूटिलाइजेशन अगर कभी भी आपने मकान के अलावा किसी और चीज के लिए किया तो एग्जेम्पशन लैप्स हो जाएगा। अभी हम लोग क्वेश्चंस करेंगे तो और ध्यान से आपको चीजें समझ में आएंगी। देखो, तो इसको बोलते हैं capital gain account scheme. Assessee should acquire house property और deposit desired amount in the capital gain account up to the due date of return filing. तो जो due date of return filing मैंने आपको बताया 31 जुलाई 2023, उससे पहले पहले या तो आप मकान खरीद लो, अगर मकान उससे पहले पहले नहीं खरीद पा रहे हो तो उतना पैसा आप कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में डाल दो। Deposited amount should be utilized for the purpose of house property. If deposited amount is misutilized or unutilized, then exemption claimed earlier shall be withdrawn. तो अगर आपने उसका गलत इस्तेमाल किया या उसका आपने इस्तेमाल ही नहीं किया तो जो आपको शुरुआत में एग्जेम्पशन मिला था वो विथड्रॉ हो जाएगा। एग्जेम्पशन आपको कितना मिलेगा? या तो कैपिटल गेन या फिर कॉस्ट ऑफ न्यू एसेट या जितना भी आपने डिपॉजिट किया है, ठीक है, which ever is lower. तो या तो आपको कैपिटल गेन पूरा का पूरा मिल जाएगा या फिर अगर आपने उससे कम यूज किया है नए एसेट के लिए तो फिर आपको उससे कम वाला पैसा, उससे कम वाले पैसे का आपको एग्जेम्पशन मिलेगा। लॉक इन पीरियड, अब देखो लॉक इन पीरियड, जो भी आप नया मकान खरीदते हो, जो भी आपने नया मकान खरीदा, पुराना मकान बेचकर आपने नया मकान खरीदा, एग्जेम्पशन क्लेम कर लिया, अब नया मकान 3 साल तक आप ट्रांसफर नहीं कर सकते।
ठीक है, नया मकान तीन साल तक आप बेच नहीं सकते। तो new house property should not be transferred within three years from the date of its acquisition. जिस साल आपने नया मकान खरीदा उसके तीन साल के अंदर अंदर आप उस मकान को बेच नहीं सकते। If it is transferred within three years तो जो आपको इनिशियली एग्जेम्पशन मिला था वो विथड्रॉ हो जाएगा and it shall be reduced from the cost of acquisition of new property. तो जब नई प्रॉपर्टी को आप बेचोगे तो उसमें कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में से इसको रिड्यूस कर दिया जाएगा जितना भी आपको पहले वाले में एग्जेम्पशन मिला था। <clears throat> ठीक है, आइए सर क्वेश्चन करते हैं तो आपको और क्लैरिटी से समझ में आएंगी। आ जाओ आप लोग क्वेश्चन नंबर 41 पर। तो इसके बाद आपके नोट्स में है क्वेश्चन नंबर 38 है, 39 है, 40 है। ठीक है, तो 38, 39, 40 आप लोग अपने आप से कर लोगे। हम आ रहे हैं 41 पर। 41 करने के बाद आप करोगे 38, 39, 40। ठीक है, देखो mister Sarthak, mister Sarthak entered into Mr. Sarthak entered into an agreement with Mr. Jay Kumar to sell his residential house located at Kanpur on 16th August 2022 for 1 crore 50 lakh rupees. The sale proceeds were to be paid in the following manner: 20% through account pay bank draft on the date of agreement, ठीक है, 60% on the account, uh, on the date of possession of the property, balance for the completion, balance, uh, after the completion of the registration, uh, uh, of the title to the property. ठीक, डेढ़ करोड़ का 20% डेट ऑफ अग्रीमेंट पर मिल जाएगा। ठीक है, तो अगर यहां पर आपको स्टैंप ड्यूटी वैल्यू दी हुई होगी तो स्टैंप ड्यूटी वैल्यू कौन सी डे की कंसिडर करोगे, डेट ऑफ अग्रीमेंट की। ठीक है, क्योंकि अग्रीमेंट की डेट पर इसका थोड़ा सा पैसा अकाउंट पे चेक के थ्रू या अकाउंट पे बैंक ड्राफ्ट के थ्रू आपको मिल रहा है। ठीक, Mr. Jay Kumar was handed over the possession of the property on 15th December 22 and the registration process was completed on 14th January 2023. He paid the sales proceed as per the sale agreement. The value determined by the stamp duty authority is <clears throat> ठीक, अब देखो 16th अक्टूबर अगस्त 2022 को एक लाख, एक करोड़ सत्तर लाख, 15 दिसंबर को एक करोड़ इकहत्तर लाख और 14 जनवरी को एक करोड़ इकहत्तर लाख पचास हजार रुपए। तो हम लोगों ने जो पिछली क्लास में देखा था कि स्टैंप ड्यूटी वैल्यू हम कौन सी डेट की लेंगे, डेट ऑफ अग्रीमेंट की लेंगे या फिर डेट ऑफ, अ, रजिस्ट्रेशन के लेंगे। तो यहां पर हमने बात की थी कि डेट ऑफ अग्रीमेंट पर अगर थोड़ा सा या पूरा पैसा ट्रांसफर हो जाता है आइदर थ्रू अकाउंट पे चेक और अकाउंट पे बैंक ड्राफ्ट या through any other mode of electronic clearance system, तो फिर डेट ऑफ अग्रीमेंट की ही स्टैंप ड्यूटी वैल्यू को कंसिडर किया जाएगा। तो यहां पर डेट ऑफ अग्रीमेंट कौन सी है, date of agreement, date of agreement है 16th अगस्त 2022। तो 16th अगस्त 2002 को एक करोड़ सत्तर लाख है, तो इस स्टैंप ड्यूटी वैल्यू को कंसिडर किया जाएगा, राइट। अच्छा, अब ये भी स्टैंप ड्यूटी वैल्यू अगर हम लोग देखते हैं तो डेढ़ करोड़ से ज्यादा है, पर क्या डेढ़ करोड़ के दस परसेंट, क्या डेढ़ करोड़ के एक सौ दस परसेंट से भी ज्यादा है? तो आइए लेट्स सी, कैलकुलेटर देवता को बुलाते हैं। डेढ़ करोड़ का एक सौ दस परसेंट कितना आएगा?
डेढ़ करोड़ का 110% आएगा एक करोड़ पैंसठ लाख रुपए, एक करोड़ पैंसठ लाख रुपए आएगा, तो एक करोड़ सत्तर लाख रुपए हमारी फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन मानी जाएगी। ठीक है, एक करोड़ सत्तर लाख रुपए हमारी फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन मानी जाएगी। आ, आगे देखो, Mister Sarthak had acquired the residential house at Kanpur on 1st April 2001 for 30 lakh rupees. तो ये वाला जो, अ, कानपुर वाला ही मकान बेचा है ना इन्होंने, <clears throat> हाँ, मिस्टर सार्थक ने अपना कानपुर वाला मकान बेचा है और कानपुर वाले मकान को इन्होंने 30 लाख रुपए में खरीदा था 1 अप्रैल 2001 को। After recovering the sale proceeds from Jay Kumar, he purchased two residential house properties, one in Kanpur for 20 lakh rupees on 24th March 2023 and another in Delhi for 35 lakh rupees on 28 May 2023. 28 मई 2023 को खरीदा और 24 मार्च 2023 को खरीद लिया। अब मेरे को एक बात बताओ, एक प्रॉपर्टी बेचकर दो प्रॉपर्टीज खरीदी, क्या दोनों प्रॉपर्टीज दो साल के अंदर अंदर खरीद ली? ठीक है, जो टाइम ड्यूरेशन था वो क्या था कि बेचने की डेट से दो साल के अंदर अंदर खरीद लो, आगे बेचने की डेट के बाद दो साल के अंदर अंदर खरीद लो, या बेचने की डेट से एक साल पहले के अंदर अंदर आपको खरीद लेना चाहिए। यहां पर बेचने के दो साल बाद के अंदर अंदर खरीद लिया इसने। ठीक है, एक मकान आपने 24 मार्च 2023 को खरीद लिया, दूसरा मकान आपने अट्ठाईस मार्च, 28 मई 2023 को खरीद लिया। तो क्या इन दोनों का ही रिडक्शन क्लेम किया जा सकता है? हाँ। कब? अगर टोटल कैपिटल गेन, ये जो जय कुमार को मकान बेचा अपना कानपुर वाला, कानपुर वाले मकान पर जो कैपिटल गेन है, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है, वो दो करोड़ तक है, दो, दो करोड़ या उससे कम है, तभी इन दोनों का, अ, डिडक्शन क्लेम किया जा सकता है, अदरवाइज नहीं। ठीक, compute the amount, compute the income chargeable under the head capital gains of Mister Sarthak for the assessment year 23-24. आ जाओ इसको देखते हैं यहां पर। Let's look at this question now. तो टोटल सेल वैल्यू क्या ली जाएगी? फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन एक करोड़ सत्तर लाख रुपए लेंगे, इसका हम लोग डिस्कशन कर ही चुके हैं। तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन एक करोड़ सत्तर लाख रुपए हम लोग यहां पर लेंगे। ट्रांसफर एक्सपेंसेस कुछ नहीं, तो एक करोड़ सत्तर लाख रुपए ये आ गया आपका। ठीक है, नेट कंसिडरेशन ये आ गई। अब इंडेक्स्ड कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन देखो, तो तीस लाख रुपए की कॉस्ट थी, तीस लाख रुपए की कॉस्ट थी ये, ठीक है, तीस लाख रुपए की कॉस्ट थी, तो तीस lakh into three thirty one divided by hundred, ठीक है, तीस lakh into three thirty one divided by hundred कितना आता है? Ninety nine thirty, ninety nine lakh thirty thousand का ये आ जाता है। फिर एम प्लस और फिर ये आता है एक करोड़ सत्तर लाख माइनस एम आर सी सत्तर लाख सत्तर हजार। ठीक, तो देखो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन कितना हुआ? लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ सत्तर लाख सत्तर हजार रुपए, दो करोड़ से कम है तो दो हाउस प्रॉपर्टीज का रिडक्शन हम लोग क्लेम कर सकते हैं। तो एग्जेम्पशन आपको मिलेगा lower of capital gain, capital gain है सत्तर लाख सत्तर हजार रुपए, ठीक है, या फिर कॉस्ट ऑफ न्यू एसेट। तो कॉस्ट ऑफ न्यू एसेट कौन से हो जाएंगे आपके? बीस लाख का ये प्लस पैंतीस लाख का ये, तो बीस लाख प्लस पैंतीस लाख पचपन लाख रुपए ये, बीस लाख प्लस पैंतीस लाख पचपन लाख रुपए। तो आपको पचपन लाख रुपए का एग्जेम्पशन मिल जाएगा और आपका जो कैपिटल गेन इनकम आएगी वो आएगी पंद्रह लाख सत्तर हजार। आपकी जो कैपिटल गेन इनकम आएगी वो आएगी पंद्रह लाख सत्तर हजार रुपए। ठीक है, तो ये बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन था, आई होप ये क्लियरली आप लोगों को समझ में आ गया होगा, राइट। बाकी सारे एक्सप्लेनेशंस यहां पर दिए हुए हैं। आइए क्वेश्चन नंबर 42 पर आते हैं, शिवा वाले क्वेश्चन पर। अरे ओम देवा देवा ओम देवा देवा नमः। चलो शिवा वाले क्वेश्चन से हम लोग शुरू करते हैं। Mr. Shiva purchased a house property on 15th February 1979 for three lakh twenty-four thousand rupees. In addition, he also paid a stamp duty value at ten, 10% on the stamp duty, uh, value of three lakh fifty thousand rupees. ठीक है, तो तीन लाख चौबीस हजार रुपए की तो, अ, वो हुई परचेज वैल्यू हुई, और साढ़े तीन लाख रुपए पर दस परसेंट की स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू यानी पैंतीस हजार रुपए और पे किया होगा। तो टोटल कॉस्ट कितनी आ गई? टोटल कॉस्ट आ गई तीन लाख चौबीस हजार रुपए प्लस पैंतीस हजार रुपए, तो कितना रहेगा? Three four five nine, three lakh fifty nine thousand rupees is the, ठीक है, three lakh fifty nine thousand rupees आपकी यहां पर कॉस्ट निकल कर आ जाती है। ठीक, आगे देखते हैं। In April 2007, Mr. Shiva entered into an agreement with Mr. Mohan for sale of such property for fourteen lakh thirty-five thousand rupees and received an amount of one lakh eleven thousand rupees as advance. However, the sale consideration did not materialize and Mr. Shiva forfeited the advance. ठीक है, तो फर्स्ट अप्रैल 2014 से पहले एडवांस फोरफीट किया गया है, तो ये कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में से माइनस होगा। और वैसे भी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन आपकी 359 फर्स्ट अप्रैल 2001 से पहले की है, तो एफएमवी लेंगे। आगे देखो, In May 2014, he again entered into an agreement for the sale of said house for बीस लाख पच्चीस हजार रुपए to Miss Deep Shikha and received one lakh fifty-one thousand rupees as advance. However, as Mister D-, as Miss Deep Shikha did not pay the balance amount, Mister Shiva forfeited the advance. तो ये एक लाख इक्यावन हजार रुपए का जो एडवांस दीप शिखा से मिला था ये भी फोरफीट हो गया, लेकिन इसकी टैक्सेबिलिटी होगी अंडर आईएफओएस। क्यों? क्योंकि ये फर्स्ट अप्रैल 2014 के बाद फोरफीट किया गया है। In August 2014, Mr. Shiva constructed the first floor by incurring a cost of three lakh ninety thousand rupees, cost of improvement. On November 15, 2022, finally financial year 22-23 में आए, Mr. Shiva entered into an agreement with Mr. Manish for sale of such house for तीस लाख पचास हजार रुपए and received an amount of one lakh fifty thousand rupees as advance through an account pay check. ठीक है, अकाउंट पे चेक से एडवांस मिल गया। Mr. Manish paid the balance entire sum and Mr. Shiva transferred the amount to Mr. Manish on 20th February 2023. तो अग्रीमेंट कब हुआ? 15 नवंबर 2022 का, और रजिस्ट्रेशन कब हुआ? 20 फरवरी 2023 को। लेकिन अग्रीमेंट की डेट पर 1.5 लाख रुपए का एडवांस मिल गया था, तो अगर स्टैंप ड्यूटी वैल्यू दी हुई होगी तो हम लोग नवंबर 15 2022 की स्टैंप ड्यूटी वैल्यू को कंसिडर करेंगे।
Mr. Shiva has paid brokerage at 1% of sale consideration to the broker. Very nice. On 1st April 2001, the fair market value of the house property was 11,85,000 rupees and stamp duty value was 10,70,000 rupees. तो अब बताओ कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या मानी जाएगी? हम कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन लेते हैं या तो ये ओरिजिनल कॉस्ट या तो FMV whichever is higher, लेकिन FMV can not exceed the stamp duty value. तो यहाँ पर एफएमवी जो है ग्यारह पिचासी की, that is exceeding the stamp duty value of दस लाख सत्तर हजार रुपए, और इसीलिए हम लोग, अ, दस लाख सत्तर हजार रुपए को ही कॉस्ट मानेंगे। ठीक है, हम लोग दस लाख सत्तर हजार रुपए को ही कॉस्ट मानेंगे। ठीक है, एक तो बात ये हो गई। उसके बाद Further, the valuation as per stamp duty authority on the house of 15th November 2022, यानी डेट ऑफ एग्रीमेंट वाला 39 लाख का था, and on 20th February 2023 was 41 lakh rupees. तो 20th February को 41 लाख रुपीस आ गया था। हम कौन सी कंसिडर करेंगे? हम ये 39 लाख रुपीस वाली कंसिडर करेंगे। इसमें हम देखेंगे कि क्या सेल कंसिडरेशन के 110% से ज्यादा है ये 39 लाख रुपीस। तो आओ देखते हैं। सेल कंसिडरेशन थी 30 लाख 50,000 रुपीस, तो 30 लाख 50,000 रुपीस का 110% करके देखो, 30 लाख 50,000 का 110% अगर हम लोग करते हैं तो कितना आता है ये? ये आता है तैंतीस लाख पचपन हजार रुपए, thirty three lakh fifty five thousand rupees. और स्टैंप ड्यूटी वैल्यू क्या थी? स्टैंप ड्यूटी वैल्यू थी 39 लाख रुपीस। तो क्योंकि 39 lakh rupees is exceeding the 110% of the sale consideration, तो 39 लाख रुपीस को ही फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन माना जाएगा। Compute the capital gains in the hands of Mister Shiva for assessment year 23-24। काफी कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चन, बहुत ही ज्यादा कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चन, बड़ा मजा आएगा, आओ इसको समझते हैं। तो देखो, Uh, compute the capital gains in the hands of Mr. Shiva for assessment year 23-24. Let's see. Let's look at this now. तो यहाँ पर फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन कितनी आ जाएगी? 39 लाख आ जाएगी। ठीक है, फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन आपकी 39 लाख आ जाएगी। इसके लिए नोट्स 1 और 2 बनाए हैं, नोट 1 और 2 ये आप लोग पढ़ लेना अपने आप से। ट्रांसफर एक्सपेंसेस हुए, ट्रांसफर, ट्रांसफर एक्सपेंसेस हुए 1% of the sale consideration to the broker, 1% of the sale consideration, sale consideration was 30 lakh 50,000 rupees, तो 1% इसके 30 लाख 50,000 रुपीस का 0.01 या ये 30,500, तो ये 30,500 ये चला गया। फिर M plus 39 lakh 50,000 rupees minus MRC is equal to 39 19 500, 39 19 500। उसके बाद अब देखो यहाँ पर नेट कंसिडरेशन तो आ गया। अब कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन देखते हैं। तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन हम लोग क्या मानेंगे? कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन हमारी होगी दस लाख सत्तर हजार रुपए ना, हाँ, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन होगी हमारी दस लाख सत्तर हजार रुपए। तो दस लाख सत्तर हजार रुपए इंटू थ्री थर्टी वन, एक सेकेंड, दस लाख सत्तर हजार रुपए में से हमें जो एडवांस मनी फोरफीटेड था Advance money forfeited was ये एक लाख ग्यारह हजार रुपए। कब फोरफिट किया ये? ये अप्रैल 2007 में फोरफिट किया गया। तो इसको भी तो हमें माइनस करना होगा, इसको भी तो हम लोगों को माइनस करना होगा, ठीक है। तो दस लाख सत्तर हजार रुपए में से ये जो एक लाख ग्यारह हजार रुपए का एडवांस मनी फोरफिटेड है, इसे हमें माइनस करना होगा। तो ये कैसे आएगा? दस लाख सत्तर हजार में से, क्योंकि ये एडवांस मनी फोरफिट हम लोगों ने पहले कर लिया था ना। आ गया, अरे मिल जाओ। हाँ, दस लाख सत्तर हजार में से एक लाख ग्यारह हजार रुपए का जो एडवांस मनी फोरफिटेड है वो माइनस करेंगे और फिर three thirty one upon hundred हम लोग इस तरह से करेंगे। बाकी जो दीप शिखा वाला एडवांस मनी फोरफिट किया था वो तो आईएफओएस में टैक्सेबल होगा, ठीक है। तो दिस इज दस लाख सत्तर हजार माइनस एक लाख ग्यारह हजार इंटू दस हजार हुआ ना, क्या कर रहा हूं मैं, दस लाख सत्तर हजार माइनस एक लाख ग्यारह हजार into three thirty one by one hundred, कितना आया ये? Thirty one seventy four two ninety, ये आया thirty one seventy four two ninety. तो ये आ गया आपका thirty one seventy four two ninety. फिर कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट इन्होंने इनकर किया था यहाँ पर तीन लाख नब्बे हजार रुपए का, ठीक है, ये अगस्त 2014 में इनकर किया था। तो तीन लाख नब्बे हजार रुपए का जो कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट है three thirty one upon financial year fourteen fifteen का दो सौ चालीस, दो सौ चालीस। तो अब ये कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा थर्टी नाइन लैक्स, नहीं, तीन लाख नब्बे हजार इंटू तीन सौ इकतीस डिवाइडेड बाई दो सौ चालीस, तो this is five thirty seven eight seventy five, five thirty seven eight seventy five. तो टोटल कितना आता है? टोटल आपका आ जाता है this plus thirty one seventy four two ninety, this is thirty seven twelve one sixty five, thirty seven twelve one sixty, ठीक है। और अब आपके लॉन्ग टर्म capital gains निकल कर आ जाएंगे। प्लस कर दो इसको, thirty nine fifteen nine nineteen five hundred minus M R C is equal to two zero seven three three five, two zero seven three three, ठीक है, two zero seven three three five. कुछ तो गड़बड़ी हुई है, तो गड़बड़ी हुई है कैलकुलेशन में। Thirty nine lakhs minus thirty thousand five hundred, thirty eight sixty nine five hundred, okay, thirty eight sixty nine five, thirty eight sixty nine five hundred, alright, अभी सही हो जाएगा।
Minus thirty seven twelve one sixty five, one fifty seven three thirty five, one fifty seven three thirty five. This is your long term capital gain. ठीक है, uh, इसके लिए एक वर्किंग नोट भी बनाए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन के लिए। तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है क्या? Higher of actual cost, actual cost is 324 plus 35,000, ये स्टैम्प ड्यूटी आपने पे की, या लोअर ऑफ एफएमवी ग्यारह, ग्यारह पचासी एंड एसडीवी दस सत्तर एज ऑन फर्स्ट अप्रैल 2001। तो अगर हम एक्चुअल कॉस्ट देखें तब तो क्या आएगी एक्चुअल कॉस्ट? एक्चुअल कॉस्ट आपकी आएगी three lakh fifty nine thousand rupees. ठीक है, एक्चुअल कॉस्ट आएगी आपकी three lakh fifty nine thousand rupees. और अगर इधर देखें हम लोग तो लोअर ऑफ एफएमवी ग्यारह पिचासी या दस सत्तर, तो यहां पर ये आएगा दस लाख सत्तर हजार रुपए। तो इसका जो भी हायर होगा वही दस लाख सत्तर हजार रुपए ये आ गया। अब इसमें से एडवांस मनी फोरफिटेड आप माइनस करोगे एक लाख ग्यारह हजार रुपए, तो फिर ये जो भी था आपके पास वो निकल कर आएगा। दस लाख सत्तर हजार माइनस एक लाख ग्यारह हजार, ये आपको दिखाना पड़ेगा ना, लिखना पड़ेगा पूरा। तो nine lakh fifty nine thousand ये आया, और ये इंडेक्स करने के बाद nine fifty nine into three thirty one divided by hundred, ये आया आपका thirty one seventy four two ninety, thirty one seventy four two hundred and ninety. हम लोगों ने तो ऐसे ओरल डिस्कशन कर लिया thirty one seventy four two ninety वाला, लेकिन आप लोगों को दिख-, दिखाना होगा तो दिखाना होगा इस तरह से। ठीक, उसके बाद दीपशिखा वाला इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल होगा, वो भी मैंने यहां पर दे दिया है। अब आ जाओ सेक्शन 54 बी पर आते हैं। सेक्शन 54 बी कहता है अगर आप किसी रूरल एग्रीकल्चरल लैंड को, सॉरी अर्बन एग्रीकल्चरल लैंड को अगर आप ट्रांसफर करते हो तो क्या होता है? क्योंकि रूरल एग्रीकल्चरल लैंड को अगर आपने ट्रांसफर किया तब तो कुछ भी नहीं होगा, because rural agricultural land is not not a capital asset itself. ठीक है, तो अब देखो अगर आपके पास अर्बन एग्रीकल्चरल लैंड है और आप एक इंडिविजुअल या एचयूएफ हो और आप इसको ट्रांसफर करते हो अर्बन एग्रीकल्चरल लैंड को, जो, जो आपने या आपके पेरेंट्स ने पिछले दो साल तक एग्रीकल्चरल पर्पस के लिए यूज की हुई है, ठीक है, डेट ऑफ ट्रांसफर से दो साल पहले तक, डेट ऑफ ट्रांसफर से पिछले दो साल से आप कर रहे हो, आपकी डेट ऑफ ट्रांसफर सपोज आज की है ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी, तो आज से दो साल से पहले से दो साल हो गए आपको इस पे एग्रीकल्चरल काम करते हुए, एग्रीकल्चरल एक्टिविटी करते हुए, आपको या आपके पेरेंट्स को अगर ऐसा है तो फिर इसको आप एलिजिबल हो गए। Capital gain on transferred asset इसमें शॉर्ट टर्म भी हो सकता है, लॉन्ग टर्म भी हो सकता है। जैसे अभी हम लोगों ने सेक्शन 54 में देखा तो, तो उसमें तो सिर्फ लॉन्ग टर्म वाले में मिलता है, इसमें कुछ भी हो सकता है। एसेट टू बी अक्वायर्ड, अब ये अर्बन एग्रीकल्चरल लैंड बेचकर क्या अक्वायर करना होगा आपको, या तो अर्बन या तो रूरल एग्रीकल्चरल लैंड। ठीक है, तो अर्बन एग्रीकल्चरल लैंड जब आप बेचोगे तो या तो अर्बन या तो रूरल एग्रीकल्चरल लैंड, दोनों में से कुछ भी आप अक्वायर कर सकते हो। लेकिन ये नई एग्रीकल्चरल लैंड आपको अक्वायर कर लेनी चाहिए within two years after the date of transfer. ठीक है, ये दो साल के अंदर अंदर आपको अक्वायर करनी है। नहीं अक्वायर कर पा रहे हो तो ड्यू डेट तक, मतलब अगर बेचने के तुरंत बाद आप अक्वायर नहीं कर पा रहे हो तो due date of return filing तक आप कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में पैसा डाल दीजिए एंड इसका एग्जेम्पशन आपको मिल जाएगा।
डिपॉजिटेड अमाउंट इसी के लिए यूटिलाइज होना चाहिए, अगर नहीं किया तो एग्जेम्पशन आपका विथड्रॉ हो जाएगा। अमाउंट ऑफ एग्जेम्पशन क्या होगा, वही कैपिटल गेन या फिर कॉस्ट ऑफ न्यू एसेट या deposit amount, whichever is lower. Lock in period, इस पर भी 3 साल का लॉक इन पीरियड है। जैसे सेक्शन 54 में मकान पर 3 साल का लॉक इन था, नए वाले मकान पर 3 साल का लॉक इन था, उसी तरह से यहां पर एग्रीकल्चर लैंड पर भी 3 साल का लॉक इन है। अगर आपने इससे 3 साल से पहले पहले बेचा तो जो भी आपको इनिशियली वो मिला था, बेनिफिट मिला था, वो आपका विथड्रॉ कर लिया जाएगा, राइट। आ जाओ सर क्वेश्चन देखते हैं। On 16th January 2023, NISH10 sold agricultural land for 25 lakh rupees. He incurred selling expenses of 75,000 rupees. Compute capital gains if land sold, if the land sold was purchased on 1st January 2006 for 4 lakh rupees and was used for agricultural purposes by his mother. He again purchased agricultural land of 9 lakh rupees on 25th January 23. He deposited 3 lakh rupees in a scheduled bank again, uh, under capital gains account scheme on 6th April 2003. Cost inflation index आपको दिया हुआ है। तो आओ, आओ सबसे पहले बात करते हैं, 25 लाख रुपए में जमीन बेची गई, 25 लाख रुपए में जमीन बेची गई, तो full value of consideration will be 25 lakh rupees. ठीक है, अब इसमें कुछ ब्रोकरेज एक्सपेंसेस या ट्रांसफर एक्सपेंसेस लगे थे क्या? यस, सेलिंग एक्सपेंसेस लग गए 75,000 रुपए के, ये लग गए। तो 25 लाख में से 75,000 गए, 25 लाख में से 75,000 गए, ये क्या हो गया? चौबीस पच्चीस, चौबीस लाख पच्चीस हजार रुपए। ठीक है, अब इसमें आपको क्या करना है, कंप्यूट द capital gains. अब इसमें आपको, अ, कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स लगाकर कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निकालना है। अब कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कितना था, 4 लाख रुपए का था, और 2006 यानी 2005-6 का था, फर्स्ट जनवरी 2006 को खरीदी थी, मतलब 2005-6, राइट। तो 4 lakh rupees, 4 lakh rupees into 331 divided by 2005-6 का कितना है, 117, 117। तो ये देखो जी, 4 लाख इंटू 331 डिवाइडेड बाई 117 कितना आता है, 1131,624। ठीक है, 1131,624 आ गया, 1131,624। तो कितना आया ये, चौबीस लाख पच्चीस हजार माइनस 1131,624, दिस इज 1293,376, 1293,376 ये आ गया। उसके बाद देखो अब इसने क्या किया, He again purchased agricultural land of 9 lakh rupees on 25th January 2023 and he deposited, he deposited 3 lakh rupees in a scheduled bank under capital gain account scheme. तो क्या यहां पर ऐसा था कि आप अर्बन लैंड बेचकर सिर्फ एक ही लैंड खरीद सकते हो? नहीं, यहां ऐसा नहीं था। ये हाउस में सेक्शन 54 वाले सेक्शन में था कि आप एक, अ, हाउस प्रॉपर्टी बेचकर सिर्फ एक ही हाउस प्रॉपर्टी खरीद सकते हो, और उसमें बस ये किया था कि चलो अगर 2 करोड़ तक का आपका कैपिटल गेन है तो आप 2 हाउस प्रॉपर्टीज भी खरीद सकते हो, उसका भी एग्जेम्पशन आप ले लोगे। लेकिन यहां पर ऐसा कुछ नहीं है, यहां पर आप कितनी भी एग्रीकल्चरल लैंड्स खरीद लो, 2 साल के अंदर अंदर खरीदोगे तो आपको उसका बेनिफिट मिल जाएगा। और अगर आप नहीं खरीद पा रहे हो तो फिर कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में, कैपिटल गेन डिपॉजिट स्कीम में आप पैसा डिपॉजिट कर दो, राइट। तो ये जो 9 लाख रुपए की जमीन खरीदी इसका तो बेनिफिट मिलेगा ही मिलेगा, और ये जो 3 लाख रुपए कैपिटल गेन डिपॉजिट स्कीम में जमा किए उसका भी बेनिफिट मिल जाएगा।
तो लोअर ऑफ कैपिटल गेन कितना है? बारह तिरानवे तीन सौ छिहत्तर, बारह तिरानवे तीन सौ छिहत्तर। और यहाँ पर क्या, ये कॉस्ट ऑफ न्यू एसेट या डिपॉजिट अमाउंट कितना है? नाइन लाख प्लस थ्री लाख, तो ये आपका बारह लाख आ जाएगा। इसमें से लोअर क्या है? इसमें से लोअर है बारह लाख, ठीक, तो 93,376 का आप लोगों को capital gains हो जाता है। वेरी सिंपल क्वेश्चन, ठीक है। आइए सर नेक्स्ट एग्जेम्पशन पे हम लोग आते हैं। Next exemption is section 54D। Section 54D है exemption for compulsory acquisition of industrial land and building, ठीक है, रेजिडेंशियल नहीं, इंडस्ट्रियल लैंड एंड बिल्डिंग का अगर आपका कंपलसरी एक्विजिशन होता है तो फिर क्या होगा, ठीक है। सरकार ने आपकी इंडस्ट्रियल लैंड और बिल्डिंग को कंपलसरीली एक्वायर कर लिया, तो आ जाओ देखते हैं। <clears throat> एलिजिबल असेसी यहाँ पर ऑल असेसीज है, क्योंकि इंडस्ट्रियल लैंड एंड बिल्डिंग का अगर एक्विजिशन हो रहा है तो इंडस्ट्रियल लैंड एंड बिल्डिंग तो कंपनीज फर्म सभी के पास होगी, तो इंडस्ट्रियल लैंड और बिल्डिंग का आपका एक्विजिशन हो रहा है, कंपलसरी एक्विजिशन हो रहा है। ट्रांसफर्ड एसेट क्या होगा? Compulsory acquisition of industrial land and building which was used by the assessee for industrial purposes for two years before the date of transfer, ठीक है। तो डेट ऑफ ट्रांसफर के दो साल पहले तक से लेकर अभी तक ये, इसको इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए यूज कर रहा था। शॉर्ट टर्म भी हो सकता है, लॉन्ग टर्म भी हो सकता है, ऑन ट्रांसफर कैपिटल गेन कुछ भी हो सकता है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। सिर्फ सेक्शन 54 में ऐसा था कि लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन ही होना चाहिए तभी सेक्शन 54 का एग्जेम्पशन मिलेगा। सेक्शन 54 में भी ऐसी कोई लिमिट नहीं थी, सेक्शन 54 डी में भी ऐसी कोई लिमिट नहीं है। एसेट टू बी एक्वायर्ड, अब देखो बेचने के बाद आपको क्या एक्वायर करना होगा, फिर से इंडस्ट्रियल लैंड एंड बिल्डिंग ही एक्वायर करनी होगी। <coughs> सॉरी, मतलब अगर सरकार ने आपका इंडस्ट्रियल लैंड और बिल्डिंग कंपलसरी एक्वायर, कंपलसरीली एक्वायर किया तो आपको दोबारा से फिर एग्जेम्पशन क्लेम करने के लिए इंडस्ट्रियल लैंड और बिल्डिंग को ही एक्वायर करना होगा। टाइम लिमिट तीन साल। तो new industrial land and building should be purchased और constructed within three years after the date of receipt of compensation. तो जिस साल आपको कॉम्पनसेशन मिला उस साल के तीन साल के अंदर अंदर, क्योंकि कंपलसरी एक्विजिशन में तो हम लोगों ने देखा था ना कि ट्रांसफर तो हो जाता है जिस साल कंपलसरी एक्विजिशन होता है, लेकिन टैक्सेबल कब होता है? जिस साल पैसा मिलता है। तो पैसा मिला बाद में, <clears throat> जिस साल पैसा मिला उसके तीन साल के अंदर अंदर आपको एक और इंडस्ट्रियल लैंड और बिल्डिंग अक्वायर कर लेनी होगी। CGS capital gain account scheme same as section 54। अगर आप तुरंत अक्वायर नहीं कर पा रहे हो तो आप कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में पैसा जमा कर दो, आपको मिल जाएगा। उसके बाद amount of exemption same as section 54, यानी अमाउंट ऑफ capital gains और the amount of new asset या deposit amount whichever is lower वाला। और lock in period same as section 54, मतलब वही तीन साल का लॉक इन आपका लग जाता है कि जो भी नई इंडस्ट्रियल लैंड या बिल्डिंग आप अक्वायर करोगे उसको तीन साल तक कहीं नहीं बेचोगे, ठीक है। ये हो गया सेक्शन 54 डी। उसके बाद आता है हमारे पास सेक्शन 54 EC। सेक्शन 54 EC बड़ा इंटरेस्टिंग सेक्शन है, बड़ा मजा आएगा सेक्शन 54 EC में, और मैं आप लोगों को बताता हूं, लेकिन पहले मैं थोड़ा सा पानी पी लूं, गले में कुछ कुछ तो हो रहा है यार, कुछ कुछ तो हो रहा है गले में।
हम्म। आइए 54 ईसी में क्या होता है? 54 ईसी में अगर आप कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी ट्रांसफर करते हो, अगर आप कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी ट्रांसफर करते हो, कोई भी इमूवेबल प्रॉपर्टी, चाहे वो लैंड हो, बिल्डिंग हो, लैंड एंड बिल्डिंग सब कुछ हो, कुछ भी, और ये सभी असेसीज पर एप्लीकेबल है, पर कैपिटल गेन इसमें लॉन्ग टर्म होना चाहिए। ठीक, अगर आपने कोई भी इमूवेबल प्रॉपर्टी ट्रांसफर की और जो भी पैसा आया उससे या तो आपने एनएचएआई के बॉन्ड्स खरीदे, national highway authority of India, या आपने आरईसीएल के बॉन्ड्स खरीदे, rural electrification corporation of India corporation limited, या आपने पीएफसीएल के बॉन्ड्स खरीदे, पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन लिमिटेड, या आपने आईआरएफसीएल के बॉन्ड्स खरीदे, Indian railway finance corporation limited, 6 महीने के अंदर अंदर तो आपको बेनिफिट मिलेगा। कितना? अगेन जितना पैसा आपने लगाया या जितना कैपिटल गेन था, विच एवर इज लोअर, लेकिन 50 लाख से ज्यादा का बेनिफिट नहीं मिलेगा। Time limit, bond should be acquired within 6 months after the date of transfer. ठीक है, बॉन्ड्स तो अक्वायर कर सकते हो ना 6 महीने के अंदर अंदर। मान लिया industrial land and building acquire करने में टाइम लगता है, मान लिया अर्बन एग्रीकल्चरल लैंड अक्वायर करने में टाइम लगता है, मान लिया रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी को अक्वायर करने में या कंस्ट्रक्ट कराने में टाइम लगता है, लेकिन बॉन्ड्स खरीदने में कितना टाइम लगता है? तो 6 महीने का ही टाइम आपको दिया हुआ है। जिस दिन आपने कोई भी इमूवेबल प्रॉपर्टी ट्रांसफर की उसके 6 महीने के अंदर अंदर आप NHAI, RECL, PFCL, IRFCL के बॉन्ड्स खरीद लीजिए। सीएजीएस इसमें कोई एप्लीकेबल नहीं है, अगेन क्योंकि 6 महीने के अंदर अंदर आपको करना ही होगा, तो ठीक है कर लो। <clears throat> सीएजीएस ना एप्लीकेबल होने का एक और भी रीजन है, 6 महीने। तो अगर आपने जैसे फाइनेंशियल ईयर 22-23 के बारे में बात करें तो अगर आपने 31 मार्च 23 को भी बेची प्रॉपर्टी, तो due date of return filing क्या है? 31 जुलाई है ना, तो 31 जुलाई के अंदर अंदर आपके पास सफिशिएंट टाइम है। ठीक है, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, 4 महीने पूरे पूरे हैं आपके पास, तो आप वहाँ पर कर लीजिए। ठीक है, तो यहाँ पर आपका सीएजीएस वाली स्कीम एप्लीकेबल नहीं होगी। अमाउंट ऑफ एग्जेम्पशन इसमें क्या होगा? अमाउंट ऑफ एग्जेम्पशन वही होगा, कैपिटल गेन या फिर कॉस्ट ऑफ बॉन्ड्स, वही बताया आपको। लेकिन assessee can claim a maximum exemption of 50 lakh rupees for bonds acquired during the 6 months. 50 lakh रुपए से ज्यादा का एग्जेम्पशन इसमें नहीं मिलता है। लॉक इन पीरियड क्या होता है? Assessee can not transfer the bonds और can not convert the bonds into money within 5 years from the date of its acquisition. तो यहाँ पर 5 साल का लॉक इन पीरियड है। अगर आपके पास एनएचआई, आरईसीएल वगैरह के बॉन्ड्स आ गए तो 5 साल के अंदर अंदर आप उनको कन्वर्ट नहीं कर सकते, ना उसको पैसे में, ना तो उनको बेच सकते हो, ना उनका, ना उनको पैसे में कन्वर्ट कर सकते हो। पैसे में कन्वर्ट करने का मतलब ये हो गया कि आपके पास बॉन्ड्स आए, बॉन्ड को आपने गिरवी करके उसके अगेंस्ट लोन ले लिया। ठीक है, तो बॉन्ड्स को बेचना तो अलाउड नहीं है, तो आपने सोचा कि चलो ठीक है बॉन्ड्स के अगेंस्ट मैं लोन ले लेता हूं, तो वो भी अलाउड नहीं है।
If it is transferred or converted into money within 5 years, then exemption claimed earlier shall be withdrawn and treated as long-term capital gain in the year in which it is transferred or converted into money. Note, converted into money means loans or advances taken on the security of bonds. बात हुई गई, ठीक है। Under this section, the limit of 6 months is calculated from the date of transfer, but as per CBDT, in case of conversion of capital asset into stock in trade, the limit is calculated from the date on which the stock is sold. ठीक है, मतलब कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी अगर आपके पास थी, एज कैपिटल एसेट थी और फिर आपने उसको कन्वर्ट किया स्टॉक इन ट्रेड में, ठीक है, तो इसको ट्रांसफर तो मान लिया, तो अब लॉ बोलेगा कि ट्रांसफर के 6 महीने के अंदर अंदर आपको खरीदना होगा। भाई ट्रांसफर हुआ, ये स्टॉक इन ट्रेड बिकने तो दो। तो यहाँ पर सीबीडीटी ने क्लैरिफाई किया है। अगेन कॉमन सेंस वाली चीजें, बेकार में सीबीडीटी को क्लैरिफिकेशंस देने की जरूरत पड़ती रहती है, ठीक है। एकदम कॉमन सेंस वाली चीज है कि अगर आपने किसी कैपिटल एसेट को स्टॉक इन ट्रेड में कन्वर्ट किया तो ट्रांसफर तो हो गया, लेकिन पैसा तो तभी आएगा ना, बॉन्ड्स तो आप तभी खरीद पाओगे जब पैसा आएगा, पैसा तब आएगा जब स्टॉक बेचोगे, तो स्टॉक बेचने से 6 महीने वाली डेट, अ, 6 महीने तक हम लोग देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 45 पर आ जाओ, क्वेश्चन नंबर 45 पर आओ। <clears throat> देखो, Mister Selvan acquired a residential house in January 2002 for 10 lakh rupees and made some improvements by way of additional construction to the house, incurring expenditure of 2 lakh rupees in October 2005. ठीक है, तो रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी खरीदी, रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी सुनते ही 54 आता है। अभी मैं आपको बताऊंगा कि क्या-क्या डिफरेंस है। कई सारे लोग थोड़े से हो सकता है आपने लग रहा हो कि यार क्या डिफरेंस है फिर 54 में, 54 बी में, 54 डी में, 54 ईसी में। 54 में क्या था? रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी। 54 बी में क्या था? Urban agricultural land. 54 D में क्या था? Industrial land and building. 54 EC में क्या है? Any immovable property. तो बात तो सारी की सारी इमूवेबल प्रॉपर्टीज के बारे में ही चल रही है, ठीक है, लेकिन क्या-क्या डिफरेंसेस हैं उनके बारे में अभी हम लोग डिस्कशन करेंगे थोड़ी देर में। तो Mister Selvan acquired a residential house in January 2002 for 10 lakh rupees and made some improvements by way of additional construction to the house, incurring expenditure of 2 lakh rupees in October 2005. He sold the house property in October 22 for 75 lakh rupees. The value of the property was adopted as 80 lakh rupees by the Stamp Valuation Authority for registration purpose. He acquired a residential house in January 23 for 25 lakh rupees. He deposited 20 lakh rupees in capital gain bonds issued by National Highway Authority of India in June 23. Compute the capital gain chargeable to tax for the assessment year 23-24. ठीक है, अब इसमें आप लोगों को सेक्शन 54 भी लगेगा। सेक्शन 54 क्यों लगेगा? क्योंकि रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी बेचकर रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी ही खरीद रहा है, ठीक है, रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी बेचकर रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी खरीद रहा है तो 54, ठीक है, सुनो अब मेरी बात, 54 में रेजिडेंशियल हाउस बेचकर रेजिडेंशियल हाउस खरीदना है, 54 बी में अर्बन एग्रीकल्चरल लैंड बेचकर अर्बन या रूरल एग्रीकल्चरल लैंड खरीदनी है, 54 डी में इंडस्ट्रियल लैंड एंड बिल्डिंग का कंपलसरी एक्विजिशन होता है और उससे आपको इंडस्ट्रियल लैंड एंड बिल्डिंग ही खरीदनी है। 54 ईसी में कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी हो, चाहे रेजिडेंशियल हाउस हो, रूरल वो अर्बन एग्रीकल्चर लैंड हो, इंडस्ट्रियल लैंड एंड बिल्डिंग हो, कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी हो, उसको बेचकर या उसका कंपलसरी एक्विजिशन के बाद आपको बॉन्ड्स खरीदने होते हैं एनएचएआई, आरईसीएल, पीएफसीएल, आईआरएफसीएल के, इन चार चीजों के आपको बॉन्ड्स खरीदने होते हैं छह महीने के अंदर अंदर। This is the difference between these three, these four sections, right. अच्छा आ जाओ इधर देखो, तो अभी हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले तो इसने बी, uh, कितने का बेचा मकान? He sold the house property in October 22 for 75 lakh rupees. तो 75 लाख रुपीस का 110% सबसे पहले तो करते हैं, 75 लाख रुपीस का 110% अगर करें तो कितना आता है? 82 लाख 50,000 रुपीस आता है। और स्टैंप वैल्यूएशन के पर्पज से 80 लाख मानी गई है, तो stamp duty value is less than 110% of the sale consideration, तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन क्या मानेंगे? यही सेल कंसिडरेशन को माना जाएगा। तो ये सेलिंग प्राइस आपका full value of consideration will be selling price 75 lakh, ठीक है, या फिर एसडीवी, तो एसडीवी आपका 80 लाख। तो यहां पर ही लिख दिया कि since SDV is less than 110% of the selling price, selling price is taken as FVOC, तो ये फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन आपकी आ गई 75 लाख। क्या कोई ब्रोकरेज वगैरह कुछ दी गई, ट्रांसफर किया गया, कुछ कुछ हुआ, कुछ हुआ, कुछ हुआ, कुछ हुआ? अरे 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 अपने आप अपने आप ऐसे मत चलो भाई। हाँ, तो क्या कुछ ब्रोकरेज दी? 10 लाख का खरीदा था, इंप्रूवमेंट करवाया, बेचा, स्टैम्प ड्यूटी नहीं, कोई इंप्रूवमेंट नहीं है, कोई इंप्रूवमेंट नहीं है, ये हो गया ऐसे। नेट कंसिडरेशन कितनी आ गई? नेट कंसिडरेशन आ गई 75 लाख रुपए, ठीक है, नेट कंसिडरेशन आ गई 75 लाख रुपए। अब इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कब खरीदा था? जनवरी 2022 में खरीदा, जनवरी 2002 में खरीदा था, तो, अ, 2001-2 में खरीदा था 10 लाख रुपए का, तो 10 लाख रुपए into three thirty one divided by एक दो में था ना ये 100, तो 10 लाख रुपए, 10 लाख रुपए into three thirty one divided by 100, ये कितना आता है? 33 लाख 10,000 रुपीज, 33 लाख 10,000 रुपीज। उसके बाद कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट अगर देखें, 2 लाख रुपए का कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट करवाया था अक्टूबर 2005 में, तो 2 लाख रुपए into three thirty one by October 2005, 2005 6 का 117, 2 लाख रुपए, 2 लाख रुपए इंटू 331 बाई 117, ये आता है 565,812, 565,812, ठीक है, 565,812। फिर आपका ग्रॉस एलटीसीजी कितना निकल कर आता है?
75 लैक्स में से आप माइनस करोगे 33 लैक्स 10,000, माइनस करोगे 565 812, ये आता है 36 24 188, 36 24 188, ठीक है। अब देखो इसने जो नया मकान खरीदा वो कितने का खरीदा, 25 लाख रुपए का नया मकान खरीदा और 20 लाख रुपए कैपिटल गेन बॉन्ड्स में किए, एनएचएआई वाले बॉन्ड्स में, ठीक है, 20 लाख रुपए एनएचएआई वाले बॉन्ड्स में किए। तो पहले सेक्शन 54 का एग्जेम्पशन देखते हैं, फिर 54 ईसी के बारे में बात करेंगे। तो 54 के लिए 25 लाख रुपए इसने नए हाउस प्रॉपर्टी में लगा दिया और बेचा कब था, बेचा था, बेचा था, बेचा था अक्टूबर 22 में बेचा था, 3 साल के अंदर अंदर खरीद लिया, वेरी गुड। तो अभी यहां पर क्या हो गया, 25 लाख रुपए या फिर capital gains whichever is lower. तो capital gains तो 36 24 188 है, capital gains 36, 36 24 24 188 है और नया मकान खरीदा 25 लाख रुपए का, नया मकान खरीदा 25 लाख रुपए का, तो 25 लाख रुपए का आपको 54 में एग्जेम्पशन मिलेगा और 36 24 188 में से 25 लाख रुपए आप माइनस करोगे तो 11 24 188, 11 24 188 का आपका आएगा। 54 ईसी का क्या होगा, 54 ईसी का क्या होगा, 54 ईसी में देखो, 54 ईसी में आपको एनएचएआई के बॉन्ड्स में 6 महीने के अंदर अंदर पैसा जमा करना होता है, मतलब पैसा आपको बॉन्ड्स खरीदने होते हैं। अक्टूबर 2022 में बेचा, ठीक है, मकान अक्टूबर 2022 में बेचा। अगर हम 31 अक्टूबर भी मानते हैं, अगर हम 31 अक्टूबर भी मानते हैं तो 6 महीने कब कंप्लीट हुए, 30 नवंबर, 31 दिसंबर, 31 जनवरी, 28 मार्च, 31 मार्च, सॉरी अक्टूबर में बेचा ना, अक्टूबर 2022 में, 31 अक्टूबर भी अगर हम लोग मान के चले तो 30 नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, 30 अप्रैल तक 6 महीने कंप्लीट हो गए। लेकिन इसने एनएचएआई के बॉन्ड्स कब खरीदे, इसने जून में खरीदे, 30 अप्रैल के बाद खरीदे। तो क्योंकि 6 महीने के बाद खरीदे तो क्या 54 ईसी का आपको इसमें एग्जेम्पशन मिलेगा? इसमें 54 ईसी का एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा, ठीक है, इसमें 54 ईसी का एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। पहली बात एकदम क्लियर हो गई। अब आ जाओ आगे देखते हैं। ये हो गया compute the capital gains chargeable to tax for the assessment year 23-24, ये हो गया। अब अगला पार्ट क्वेश्चन का कहता है what would be the tax consequence and in which assessment year it would be taxable if the house property acquired in January 23। ये जो नया मकान खरीदा ना 25 लाख रुपए का, ये जो नया मकान 25 लाख रुपए का खरीदा है, हाँ ये जो नया मकान 25 लाख रुपए का खरीदा है, अगर इस मकान को मार्च 2024 में 40 लाख में बेच दिया तो क्या होगा? ठीक है, इस मकान को अगर मार्च 2024 में, मार्च 2024 मतलब फाइनेंशियल ईयर 23-24, ठीक है, फाइनेंशियल ईयर 23-24, तो देखो फाइनेंशियल ईयर 22-23 में आपने नया मकान खरीदा, पुराना मकान बेचकर आपने नया मकान खरीदा, इस पर 3 साल का लॉक इन है, लेकिन लॉक इन के अंदर अंदर अगर आपने इसको 1 साल के अंदर अंदर बेच दिया, 3 साल से पहले ही आपने बेच दिया इसको, तो लॉक इन के अंदर बेच दिया, तो हमने क्या पढ़ा था कि जितना कैपिटल गेन का आपको एग्जेम्पशन मिला था, ये आपको एग्जेम्पशन मिला था, 25 लाख रुपए का आपको एग्जेम्पशन मिलेगा, ये एग्जेम्पशन विथड्रॉ हो जाएगा। लेकिन विथड्रॉल किस तरीके से होगा, विथड्रॉ तो हो जाएगा, लेकिन अब कैसे टैक्सेबिलिटी आएगी उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। तो नया मकान इसने 40 लाख रुपए में बेचा, तो नया मकान इसने 40 लाख रुपए में बेचा, फाइनेंशियल ईयर 23-24 में बेचा, मतलब प्रीवियस ईयर 23-24 में बेचा, तो असेसमेंट ईयर 24-25 में टैक्सेबिलिटी आएगी, असेसमेंट ईयर 24-25 में टैक्सेबिलिटी आएगी। तो ये कितने का मकान बेचा था, 40 लाख रुपए का मकान बिका था। तो देखो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन 40 लाख रुपए यहां पर आ जाएगी, ट्रांसफर एक्सपेंसेस कुछ नहीं, तो 40 लाख रुपए नेट कंसिडरेशन आएगी। अब क्योंकि ये इमूवेबल प्रॉपर्टी 2 साल के अंदर अंदर बेची जा रही है, क्योंकि ये इमूवेबल प्रॉपर्टी 2 साल के अंदर अंदर बेची जा रही है, इसलिए short term capital gains arise होंगे। ठीक है, जनवरी फाइनेंशियल ईयर 2022-23 में खरीदी, 23-24 में बेच दी, तो 2 साल के अंदर अंदर बेची गई ना। शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म पहली क्लास में पढ़ा था, परसों वाली क्लास में, राइट। तो यहां पर आपका short term capital gain arise होगा। तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन था क्या इसका? कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन इसका 25 लाख का था, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन इसका 25 लाख का था ना। तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन यहां पर हम लोग लेंगे 25 लाख, यहां पर हम लोग लेंगे 25 lakh cost of acquisition minus जो एग्जेम्पशन हमने इनिशियली क्लेम किया था। इसको खरीदते समय हमने कितने का एग्जेम्पशन क्लेम किया था? इसको खरीदते समय हमने 25 लाख रुपए का एग्जेम्पशन क्लेम किया था। तो वो 25 लाख रुपए का एग्जेम्पशन जो हमने क्लेम किया था उसको हम यहां से माइनस कर देंगे और कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन आपकी निल मान ली जाएगी। इस तरह से टैक्सेबिलिटी होती है कि ये 25 लाख के एग्जेम्पशन लिए थे ना तुम, ले आओ अब इधर फिर से टैक्स दो, मतलब एग्जेम्पशन क्लेम्ड अर्लियर को कॉस्ट में से आप माइनस कर दोगे, तो वो एग्जेम्पशन हो जाएगा कि इस, इस साल आपको एग्जेम्पशन मिल गया, इस साल उसी 25 लाख पर टैक्स लग गया। तो यहां पर 40 लाख रुपए पर आपको कैपिटल गेन आ जाएगा, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन, और इस पर आपको टैक्स देना होगा। आई होप यहां तक की बात आप सबको समझ में आ गई। बोलो निश्चित फॉरएवर, बोलो निश्चित फॉरएवर। ठीक है सर, यहां तक की बात सबको आ गई होगी समझ में, राइट। तो यहां पर दो तीन चीजें थी समझने वाली। पहला, जो NHAI, RECL, PFCL, IRFCL वाले बॉन्ड्स में आप पैसा लगाते हो वो आपको 6 महीने के अंदर अंदर लगाना होता है। 6 महीने के अंदर अंदर नहीं लगाए तो उसका बेनिफिट आपको नहीं मिला। सेक्शन 54 का बेनिफिट आपको मिला। फिर सेक्शन 54 में जो आपने नया वाला हाउस प्रॉपर्टी एक्वायर किया उसको 3 साल तक आपने को नहीं बेचना चाहिए। अगर आपने उसको 3 साल के अंदर अंदर बेच दिया, लॉक इन पीरियड के अंदर ही अंदर आपने बेच दिया, तो जो भी एग्जेम्पशन आपको शुरुआत में मिला था वो एग्जेम्पशन आपका लैप्स हो जाएगा, राइट। तो ये नया मकान आपने 40 लाख रुपए में बेचा, राइट। इसमें से जब कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन माइनस किया तो कॉस्ट 25 लाख की माइनस करते, लेकिन 25 लाख का एग्जेम्पशन ले चुके थे तो इसलिए उसको कॉस्ट में से माइनस किया और अब 40 लाख रुपए का यहां पर आपका पूरा का पूरा टैक्सेबल हो जाएगा। आई एम श्योर सब समझ में आ गया। बोलो निश्चित फॉरएवर, बोलो निश्चित फॉरएवर। पानी पी लेता हूं थोड़ा सा, मैं थोड़ा सा पानी पी लेते हैं।
हम्म, आ, गरम गरम पानी, ठीक है। अब देखो नोट में यहीं पे लिखा हुआ है, since bonds of NHAI are acquired after 6 months from the date of transfer, exemption under section 54 EC is not available. अब एक लास्ट सेक्शन आपके CA Intermediate के सिलेबस में आता है, दैट इज 54F, ठीक है। 54F कहता है कि बहुत हो गया तुम सबका। 54 कह रहा है रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी दो, रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी खरीदो तभी हम एग्जेम्पशन देंगे। 54B क्या कह रहा है? 54B कह रहा है कि अर्बन एग्रीकल्चरल लैंड बेचो और खरीदो तभी हम देंगे। 54D कह रहा है इंडस्ट्रियल लैंड एंड बिल्डिंग का कंपलसरी एक्विजिशन होना चाहिए तब हम आपको एग्जेम्पशन देंगे। 54, ये इससे पहले वाला कौन सा था? ईसी वाला। 54 ईसी ने कहा कि कोई भी इमूवेबल प्रॉपर्टी बेच दो, बॉन्ड्स खरीद लो तो हम आपको एग्जेम्पशन देंगे। 54F कहता है यार तुम कोई भी लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट बेचो। 54F क्या कहता है? तुम कोई भी लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट बेचो, बदले में खरीद लो रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी, ठीक है। 54 में अगर आप रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी खरीदते हो तो आपको पहले रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी बेचनी भी पड़ेगी तभी एग्जेम्पशन मिलेगा, ठीक है। लेकिन ऐसा हो सकता है ना, आज तक मेरे पास कोई घर नहीं था, आज तक मेरे पास कोई रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी नहीं थी, मैं किराए के मकान पर रह रहा था, कई सालों से मैं बिजनेस किए जा रहा हूं, किए जा रहा हूं, किए जा रहा हूं, लेकिन मेरे पास बहुत सारी और लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट्स हैं। मैंने long term capital asset, suppose मैंने शेयर्स ही खरीद रखे थे, शेयर्स में मेरा इन्वेस्टमेंट था, अब मैंने शेयर्स बेच दिए, ठीक है। पिछले 30 साल से मैं किसी एक बड़ी कंपनी के शेयर्स होल्ड कर रहा था, आज उसकी वैल्यू करोड़ों में है। आज मैंने अगर वो शेयर्स बेच दिए और इन करोड़ों रुपए के मैंने घर खरीद लिए तो फिर क्या मेरे को एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा? जस्ट बिकॉज वो 54 में नहीं आता। 54 ने कहा था रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी बेच के रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी खरीदो तभी आपको डिडक्शन देंगे। तो इसके लिए सेक्शन 54F आया। सेक्शन 54F ने कहा आप कोई भी लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट बेच दो, कोई भी लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट बेचो और बदले में आप ले लो रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी। बदले में आप क्या ले लो? Residential house property. तो आप any long term capital asset बेच दो एक्सेप्ट रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी। क्यों एक्सेप्ट रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी? क्योंकि रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी बेचने पर अगर आप रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी खरीदोगे तब तो सेक्शन 54 में ऑलरेडी एग्जेम्पशन अवेलेबल है ना, तो दो दो सेक्शंस में थोड़ी लोगे कि 54 में भी लेंगे, 54F में भी लेंगे, ठीक। Capital gain on transferred asset long term होना चाहिए। Asset to be acquired one residential house property in India, एक रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी। यहां पर यह वाला नहीं है कि 2 करोड़ तक अगर है तो चलो 2 भी खरीद लो चलेगा ना, यहां नहीं है। यहां एक रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी आपको खरीदनी होगी और, अ, टाइम लिमिट सेम है सेक्शन 54, यानी माइनस वन प्लस टू प्लस थ्री। अगर परचेस कर रहे हो तो 1 साल पहले या 2 साल बाद, और अगर कंस्ट्रक्ट कर रहे हो तो बेचने के 3 साल बाद।
Capital gain account scheme same as section 54। Amount of exemption कितना मिलेगा ना, this is the only thing which is different than all the other sections. अभी तक हमने जितने भी सेक्शंस किए बड़े सिंपल थे, उसमें या तो जितने का भी आपने नया एसेट खरीदा वो, या तो कैपिटल गेन जितना भी है which ever is lower उतने का आपको रिडक्शन मिल जाता था। लेकिन यहां पर फिर से आपके पास बचपन का यूनिटरी मेथड निकलकर आता है। यहां पर एक बार फिर से यूनिटरी मेथड निकलकर आता है, ठीक है। यहां पर क्या होता है कि सपोज आपने कोई लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट बेचा 10 लाख का, सपोज आपने कोई लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट बेचा 10 लाख का, ठीक है, और इस पर आपको कैपिटल गेन हुआ सपोज 7 लाख का, इस पर आपको कैपिटल गेन हुआ सपोज 7 लाख का। आपने मकान खरीदा सपोज 5 लाख का, आपने मकान खरीदा सपोज 5 लाख का, तो अभी तक जो हम करते आ रहे थे उसमें क्या होता, या तो 5 लाख का मकान या तो 7 लाख का गेन, which ever is lower, तो आपको 5 लाख का एग्जेम्पशन मिल जाता। अभी तक तो यही चल रहा था। यहां पर इसने कहा कि नहीं, यहां इसने कहा नहीं, या तो आप 10 लाख पूरा का पूरा इन्वेस्ट करो, आपने 10 लाख पूरा तो इन्वेस्ट किया नहीं, आपने 5 लाख इन्वेस्ट किया है। अगर आप पूरा 10 लाख इन्वेस्ट करते तब हम आपको पूरे 7 लाख का एग्जेम्पशन देते। क्या बोला, अगर आप पूरा 10 लाख जितनी भी आपको, जितना भी आपको कंसिडरेशन मिला, अगर आप ये पूरा 10 लाख जमा करते तब हम आपको 7 लाख का एग्जेम्पशन यानी पूरे कैपिटल गेन का एग्जेम्पशन देते। लेकिन आपने क्योंकि सिर्फ 5 लाख रुपया जमा किया है, आपने क्योंकि सिर्फ 5 लाख रुपया जमा किया है, तो कितने कैपिटल गेन का आपको रिडक्शन मिलेगा, ये यूनिटरी मेथड नहीं छूटेगा, ठीक है। तो 5 lakh into 7 lakh rupees divided by 10 lakh rupees, ठीक है। ये यूनिटरी मेथड ही है जिसकी वजह से आपको ये फॉर्मूला याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो 5 lakh into 7 lakh divided by 10 lakh, तो 5 lakh cost of new asset, ये देखो cost of new asset into 7 lakh into the long term capital gain divided by 10 lakh divided by the net consideration. तो ये यूनिटरी मेथड है जो आपको बड़े-बड़े फॉर्मूले याद करने से बचाता है। यही मैंने आपको ca foundation का मैथ्स पढ़ाते वक्त भी बताया था कि यूनिटरी मेथड आगे चलकर इतना काम आएगा जिसका आप सोच भी नहीं सकते हो, ठीक है। तो यहां पर ये वाली बात हो गई। तो अब अमाउंट ऑफ एग्जेम्पशन क्या हो गया, if net consideration is fully utilised and capital gain is fully exempt, otherwise proportional, uh, proportionate way पे एग्जेम्प्ट हो जाता है। लॉक इन पीरियड वही 3 साल का लॉक इन पीरियड है, ठीक है। और अगर लॉक इन पीरियड से पहले आपने घर बेचा तो अभी अभी हमने देखा कि किस तरह से एग्जेम्पशन विथड्रॉ किया जाता है, ठीक। एडिशनल कंडीशंस, अब देखो एडिशनल कंडीशंस क्या है कि on the date of transfer of any long term capital asset, assessee should not be owning more than one residential house other than acquired under this section. मतलब अगर मैंने शेयर्स बेचे और मैंने मकान खरीदा तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि उस म-, मेरे पास पहले से एक मकान था। ये उन लोगों के लिए जिनके ऊपर जो हमेशा से चाहते हैं कि हमारा खुद का घर होना चाहिए, हमारा खुद का घर होना चाहिए, तो उनके लिए बोला कि आपका अभी घर नहीं है ना, अगर आपका पहले से घर था तो आप घर बेच के नया घर खरीदते, तो आप सेक्शन 54 का एग्जेम्पशन लेते, ठीक है। लेकिन अभी अगर आपके पास घर ही नहीं है तभी आप इस वाले रिकोर्स में आ रहे हो, तो आप कोई भी लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट बेचो और फिर एक घर एक्वायर करो, उस दिन आपके पास और कोई घर नहीं होना चाहिए। Next, assessee should not purchase within 2 years or construct within 3 years any other house property. तो एक और चीज यहां पर आ गई है कि जब आपने नया मकान खरीद लिया तो उस नए मकान के खरीदने के 2 साल के अंदर अंदर या 3 साल के अंदर अंदर आपको कोई भी मकान परचेज या कंस्ट्रक्ट नहीं कराना होगा, ठीक है। चलो जी, अब आओ क्वेश्चन पे आओ, तो क्वेश्चन देखते हैं थोड़ा सा और कायदे से चीजें समझ में आपको आएंगी। देखो, from the following particulars compute the taxable gains of Mister NISH10 for assessment year 23-24. तो cost of jewellery purchase in financial year 2004-5, तो ज्वेलरी तो कैपिटल एसेट होता है, 2,52,000 की ज्वेलरी खरीदी। Sale price of jewellery sold in January 23, तो 11,50,000 में बेच दिया। एक्सपेंसेस ऑन ट्रांसफर 7,000 रुपए का आया। Residential house property purchase in March 23, 5 lakh रुपए का घर खरीद लिया। कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स आपका ये है। अब आपको टैक्सेबल कैपिटल गेन निकालना है, तो लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट बेचने के बाद एक रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी खरीदा, तो इसमें मतलब क्या हो गया कि ये आपका सेक्शन 54F वाला लग जाएगा। तो बेचा कितने में था, 11,50,000 रुपए में बेचा था, तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन 11,50,000 रुपए। एक्सपेंसेस ऑन ट्रांसफर 7,000 के थे, एक्सपेंसेस ऑन ट्रांसफर 7,000 के थे, तो 11,50,000 माइनस 7,000, ये आता है आपका 11,43,000, 11,43,000, ठीक है। अब इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन आप क्या करोगे, तो यहां पर ये, अ, 2,52,000 की ज्वेलरी खरीदी थी आपने, 2,52,000 रुपए की ज्वेलरी खरीदी, 331 डिवाइडेड बाय 113, डिवाइडेड बाय 113, ये हो गया 2,52,000 इंटू 331 डिवाइडेड बाय 113, this is 738,159, ठीक है, seven, uh, seven thirty eight one fifty nine, seven thirty eight one fifty, eleven forty three minus seven thirty eight one fifty nine, this is four zero four eight four one, four zero four eight four one, ये हो गया। अब इसमें सेक्शन 54F का एग्जेम्पशन लेंगे, तो अगर पूरा 1143 खर्च करते, अगर पूरा 1143 खर्च करते तब पूरे 404841 का एग्जेम्पशन मिल जाता, लेकिन हमने 5 लाख रुपया खर्च किया, तो 5 into four zero four eight four one divided by eleven lakh forty three thousand, 5 lakh into four zero four eight forty one divided by eleven lakh forty three.
ठीक है, नेट सेल कंसिडरेशन ही लोगे ना, कॉमन सेंस है ये तो 7,000 माइनस करने के बाद ही लोगे। ठीक है, तो अगर आप पूरा 11,43,000 खर्च कर देते मकान में तो आपको पूरे 4,04,841 का डिडक्शन मिलता, एग्जेम्पशन मिलता। लेकिन क्योंकि हमने सिर्फ 5 लाख इन्वेस्ट किया था नए मकान में, तो उसके हिसाब से ही प्रोपोर्शनेट एग्जेम्पशन हम लोगों को मिलेगा। तो 5 लाख into 404841 divided by 11,43,000 कितना आता है? 177,096, 177,096। तो कितना डिडक्शन मिलेगा, मतलब कितना टैक्सेबल होगा? 404841 minus 177,096, this is 227,745, 227,740। ठीक है सर, सबको समझ में आ गया। बोलो निष्ठेन फॉरएवर, बोलो निष्ठेन फॉरएवर। ठीक है, डन। तो चलो अब एक बार ये आपके, आप अपने नोट्स में एग्जेम्पशन टेबल देख सकते हो। तो इसमें जितने भी सेक्शंस हमारे सिलेबस में, हमारे सिलेबस में बस यही 5 सेक्शंस है। ठीक है, बाकी जो भी अगल बगल वाले सेक्शंस हैं वो आप CA फाइनल में पढ़ोगे। हमारे सिलेबस में यही है, उनकी एक समरी टेबल मैंने आप लोगों को बनाकर दी हुई है, इसको आप लोग यहां पर देख सकते हो। उसके बाद एक सेक्शन 10 सब सेक्शन 37 और आ जाता है, exemption for capital gain on urban agricultural land. अब देखो इधर अर्बन एग्रीकल्चरल लैंड को ट्रांसफर करने पर एक एग्जेम्पशन हम लोगों ने सेक्शन 54 बी में तो देखा ही देखा। <clears throat> ठीक है, इधर क्या है, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन या short term capital gain on, uh, compulsory acquisition of urban agricultural land shall be exempt if following conditions are satisfied. लेकिन अगर आपकी एग्रीकल्चरल लैंड को कंपल्सरीली एक्वायर कर लिया गया तो, तो 1037 में पहला असेसी शुड बी इंडिविजुअल या HUF, Such agricultural land should have been used by assessee or his parents for agricultural purposes for 2 years before the date of transfer. और तीसरा, consideration is determined by RBI or the central government. ठीक है, अगर ये तीन चीजें हैं तो फिर 1037 का भी आपको बेनिफिट मिल जाता है, राइट। तो क्वेश्चन 47 देख लेते हैं इसको फटाफट से। यहां पर बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है ये। <clears throat> तो देखो, Mister Nishten purchased an agricultural land costing 7 lakh rupees in Prayagraj on 1st April 2002 and has been using it for agricultural purposes since its purchase till 1st August 2011 when the government compulsorily acquired the land. A compensation of 14 lakh rupees was settled. The compensation was received by Mr. Nishten on 1st July 2022. ठीक है, तो सारी कंडीशंस हमारी सेटिस्फाई हो जा रही है। Compute the amount of capital gains taxable in the hands of Mister Nishten. तो मेरे हाथ में क्या capital gains कंप्यूटेबल, अ, क्या capital gains कंप्यूटेड होंगे? तो देखो, as per section 1037 in case of individual या HUF, capital gain on compulsory acquisition of urban agricultural land is exempt, पूरा का पूरा एग्जेम्प्ट हो जाता है if it was used by the assessee or parents for agricultural purposes for 2 years before compulsory acquisition. So in this case capital gains is not applicable. <coughs> ठीक, Would your answer be different if Mr. Nishten had by his own will sold the land to his friend Mr. Anshul? Explain. अगर मैंने अपनी मर्जी से कर दी होती तो in case of sale capital gain is applicable as 1037 exemption is available only in the case of compulsory acquisition. तो अगर अर्बन एग्रीकल्चरल लैंड मैंने अपने दोस्त को बेची होती तो फिर 54 बी में मुझे जाना पड़ता कि मैं एक नई, अ, अ, अर्बन या रूरल एग्रीकल्चरल लैंड खरीदूं, तभी जाकर मेरे को उसका एग्जेम्पशन मिलेगा। ठीक है, उसके बाद Would your answer be different if Mr. Nishten had not used this land for agricultural activities? Explain and compute the amount of capital gains transfer, taxable in the hands of Mr. Nishten, if any. तो अगर एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज के लिए मैं इसको यूज नहीं कर रहा होता तो कैपिटल गेन मेरा एप्लीकेबल हो जाता। तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन मेरी क्या आती, कितने में बिका कॉम्पनसेशन 14 लाख का, तो यहां पर 14 लाख रुपए ये आ जाता आपका। ठीक है, और ये 7 लाख रुपए में खरीदी गई थी, ये खरीदी गई थी कब, 7 लाख रुपए में खरीदी गई थी, फर्स्ट अप्रैल 2002 में खरीदी गई थी। तो कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स यहां पर दिया नहीं है, लेकिन कोई बात नहीं, आप देख लेना अपने आप से। तो ये 184 बाई 105, ये 184 क्यों आया, क्योंकि डेट ऑफ ट्रांसफर कौन सा हुआ, डेट ऑफ ट्रांसफर कहां हुआ, date of transfer, date of transfer, date of transfer, date of transfer कहां हुआ, फर्स्ट अप्रैल 2002 को खरीदा and has been using it for agricultural purposes since its purchase till 1/8/2011 when the gov-, government compulsorily acquired it. ठीक है, तो अगर मैंने फर्स्ट अगस्त 2011 को बेचा होता, ये वाली बात है, मैंने इस साल नहीं बेचा ना, तो मैंने फर्स्ट अगस्त 2011 यानी 11-12 में अगर बेचा होता तो 11-12 का कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स था एक सौ चार, एक, एक सौ चौरासी और अक्वायर किया था फाइनेंशियल ईयर 2-3 में, फाइनेंशियल ईयर 2-3 का ये था 105। ठीक है, इस साल नहीं बेचा है तो फाइनेंशियल ईयर 11-12 में कंपलसरी एक्विजिशन हुआ ना, उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है कि अगर मान लो कंपलसरी एक्विजिशन की जगह, अ, अंशुल सर को बेचा होता तो फिर क्या होता। तो एक सौ चौरासी अपॉन एक सौ पांच ये हम लोग कर लेते, तो ये आता आपका 7 लाख रुपीस इनटू 184 बाई 105, ये कितना आता 1226 666, 1226 667, यही है 1226 667। तो फिर 14 lakh minus 1226 667, this comes to 173, 173, 330. ठीक है, ये हो गया। Next question number 4, would your answer be different if the land belonged to Nishten Limited and not Mr. Nishten and compensation on compulsory acquisition was received by the company? तो क्या कंपनी इस पर ये एप्लीकेबल होता है, क्या ये कंपनी इस पर एप्लीकेबल होता है? तो द आंसर इज नो, क्योंकि यहां पर हम लोगों ने देखा ये सिर्फ इंडिविजुअल या एचयूएफ के लिए होगा, तो ये कंपनीज के लिए एप्लीकेबल नहीं होगा। Exemption under section 1037 only is, uh, applicable only in the case of individuals and HUF. So in case of company, normal capital gain is applicable.
ठीक है, कंपनीज के लिए नॉर्मल कैपिटल गेन आपका एप्लीकेबल हो जाएगा। फिर हमारे पास आते हैं कुछ मिसलेनियस प्रोविजंस। कुछ मिसलेनियस प्रोविजंस हमारे पास यहां पर निकल कर आ जाते हैं। तो एक काम करते हैं, मैं बस एक मिसलेनियस प्रोविजन आपको और दिखाता हूं, उसके बाद आज की क्लास को वाइंड अप करेंगे। ये प्रोविजन नंबर 2 से हम लोग कल कंटिन्यू करेंगे, लिक्विडेशन ऑफ कंपनी से हम लोग कल कंटिन्यू करेंगे। बस एक आज की क्लास देखो जल्दी खत्म हो गई, कल की क्लास 1 घंटा 38 मिनट तक चल गई थी, आज की क्लास में अभी तक सिर्फ 1 घंटा 7 मिनट हुए और इसमें भी ज्यादा टाइम लगेगा नहीं। ठीक है, तो देखो मिसलेनियस प्रोविजंस पे देखते हैं, क्योंकि आज मेरे को स्लाइड 145 तक करना था। ठीक है, तो अभी स्लाइड 144 पे ये आ जाएगा लिक्विडेशन ऑफ कंपनीज, तो हम लोग फिर इसको कल करेंगे। बहुत ही प्रॉपरली कैलकुलेटेड चल रहा है सब कुछ। ठीक है, बस वही डिपेंड करता है कि कब कौन सी चीज को समझाने में कितना ज्यादा टाइम लग जाए, और कुछ नहीं है। तो देखो provision 1, transaction not regarded as transfer. तो जो हम लोगों ने कल वाली क्लास में देखा था ना स्पेशल केसेस में, तो सेक्शन 47 था जिसमें transaction not regarded as transfer था, उसी में एक ये भी है। और ये क्या है, any transfer of capital asset being any work of art, archaeological, scientific or art collection, book, manuscript, drawing, painting, photograph or print to the government or a university or the National Museum, National Art Gallery, National Archives or any such other public museum or institution as may be notified by the central government in the official gazette to be of national importance or to be renowned, uh, throughout any state shall not be regarded as transfer. Basically, अगर आपके हाथ में कोई प्राचीन वस्तु निकल के आती है और आप उसको किसी म्यूजियम में दे देते हो तो उसको ट्रांसफर नहीं माना जाता। ठीक है, अगर आपके पास कोई प्राचीन, अ, जादुई रहस्यमयी वस्तु निकल कर आती है और आप उसको म्यूजियम में बेच देते हो या सरकार को बेच देते हो तो उसको ट्रांसफर नहीं माना जाता है, आप पर कोई कैपिटल गेन नहीं लगता है। बस इतनी सी बात है। तो mister Kalicharan, Kalicharan, a businessman, had acquired a sculpture for eight lakh thirty-six thousand and a drawing for 20,000 rupees in the year 2004-5. He sold the sculpture for 9 lakh rupees to a university and the drawing for 15,000 rupees to a national museum. तो इस पर कोई भी कैपिटल गेन नहीं लगेगा, राइट? वेल, आज के लिए हम लोग यहीं तक, अ, रखते हैं। बाकी ये provision number 2 liquidation of company से हम लोग कल से अपना डिस्कशन स्टार्ट करेंगे। Thank you so much everyone. मैं आपको फटाफट से बता देता हूं unacademy प्लस का Subscription कैसे लेना है। तो उसके लिए आपको unacademy की वेबसाइट पर आना होगा, यहां पर स्टार्ट लर्निंग पर क्लिक करना होगा। स्टार्ट लर्निंग पर क्लिक करने के बाद आप यहां पर ca पर क्लिक करोगे। ca पर क्लिक करने के बाद आप यहां ca intermediate पर क्लिक करोगे। ca intermediate पर क्लिक करने के बाद आप लोगों के सामने वाला पेज खुल जाएगा। इस पेज पर आप लोग यहां पर, अरे खुल जा मेरे भाई, खुल जा, खुल जा, खुल जा, खुल जा, खुल जा, खुल जा, हाँ। तो आप यहां पर Subscription प्लान पर आओगे। Subscription प्लान पर आने के बाद आपके सामने तीन ऑप्शंस आएंगे, आइकॉनिक, प्लस और लाइट के। तो आप इनमें से जो जो भी बेनिफिट्स हैं वो आप देख सकते हो। गेट प्लस पर आप लोग जब क्लिक करोगे आपके सामने ये ऑप्शंस आ जाएंगे। यहां पर आप मेरा कोड एंटर कर दीजिएगा NISH10 और अप्लाई कर दीजिएगा, तो आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा। ठीक है sir, thank you so much everyone, I will see you guys tomorrow. Please अभी तक जितने भी क्वेश्चंस हैं उनको आप रिवाइज कर लेना। ये प्रोविजन नंबर 2 से पहले के जितने भी क्वेश्चंस हैं उनको प्लीज आप लोग सॉल्व करिएगा, बहुत अच्छी प्रैक्टिस आप लोगों की होगी। And I will see you guys tomorrow. Video को लाइक कर देना, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना आपको session कैसा लगा। टेक केयर, अपना ध्यान रखिए, बाय बाय।